नमस्कार दोस्तों, मैं NM Pandey platform education centre private limited के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। NTPC CBT वन में पूछे गए बेहतरीन सवालों की एक कड़ी चल रही है, जिसमें आज हम लोग देखेंगे। अपने सेशन की शुरुआत क्वेश्चन नंबर वन से करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है, ए किसी काम को 20 दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी काम को 30 दिनों में पूरा कर सकता है। किसी अन्य कार्य के कारण एक कार्य पूरा होने से पहले ही कार्य छोड़ देता है और शेष पांच दिन तक बी ने अकेले ही कार्य कर दिया। इस स्थिति में कार्य को पूर्ण करने में कुल कितने दिन का समय लगा, ध्यान देंगे। ए कह रहा है ए किसी काम को 20 डेज में करता है, बी उसी काम को 30 दिनों में करता है। ध्यान देंगे, कह रहा है किसी अन्य कार्य के कारण एक काम पूरा होने से पहले ही काम छोड़ देता है और शेष पांच दिन तक बी ने अकेले ही काम किया। इसका मतलब यह हुआ कि दोनों ने मिलकर काम करना शुरू किया था। काम समाप्त होने के कुछ दिन पहले, काम समाप्त होने के कुछ दिन पहले ए ने काम छोड़ दिया था। तो बताइए ये अकेले जो बी है वह कितना दिन तक काम कर रहा है, पांच दिन तक। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम बात करें एलसीएम तो ये दोनों का हो जाएगा साठ, एफिशिएंसी की बात करें तो ये हो जाएगा थ्री का और ये हो जाएगा कितना टू का। कहने का मतलब बी जब लास्ट का पांच दिन अकेले काम किया है तो ये एक दिन में जब दो यूनिट काम करता है यानी पांच दिन में कितना दस यूनिट का काम का कर रहा होगा, अर्थात दस यूनिट काम का किया होगा केवल बी लास्ट के फाइव डेज में। अर्थात टोटल वर्क जो फिफ्टी है ये फिफ्टी वर्क ए और बी ने मिलकर किए होंगे, ए और बी ने मिलकर किया होगा। तो ये पचास काम जब ए और बी मिलकर करता था तो ध्यान देंगे एक दिन में पांच यूनिट काम का होता था, तो पचास यूनिट काम करने में कितना समय लगा होगा, पचास बटा कितना पांच, अर्थात दस दिन। कहने का मतलब हुआ मेरे दोस्त कि दस दिन तक ए और बी ने मिलकर काम किया था, उसके बाद ए काम छोड़कर चला गया था और लास्ट का फाइव डेज बी ने काम किया था। तो इस प्रकार से काम को समाप्त होने में टोटल कितने समय लगे, तो बी अकेले पांच दिन काम किया और ए के साथ मिलकर दस दिन काम किया, तब जाकर काम समाप्त हुआ। इसका मतलब ये हुआ टोटल दिनों की संख्या हमारे पास कितना पंद्रह दिन हो जाएगी। Option number D, option number D इस सवाल का सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान देंगे। एक स्कूल में लड़कों एवं लड़कियों को मिलाकर औसत आयु सोलह दशमलव आठ है, लड़कों की औसत आयु पंद्रह दशमलव चार और लड़कियों की औसत आयु अठारह दशमलव दो है। तो स्कूल में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात ज्ञात करें। ध्यान दीजिएगा, बॉयज और गर्ल्स। बॉयज का औसत आयु है आपका पंद्रह दशमलव चार, गर्ल्स का औसत आयु दिया हुआ है अठारह दशमलव दो, और उन सभी को मिलाकर अगर एवरेज आयु की बात की गई है तो ये दिया हुआ है सोलह पॉइंट एट, सोलह पॉइंट एट। बताइए 18.2 में से 16.8 को घटाएंगे तब 0.4 और ये हो जाएगा 1, 1.4। जब 16.8 में से अगर 15.4 को घटाएंगे तो ये आ जाएगा कितना, 4, 1.4। इसका मतलब ये हो जाएगा, ये दोनों बराबर आया, इसका मतलब ये हुआ कि बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो था वह एक अनुपात एक के बराबर था। Option goes to B, option goes to B, यही इस सवाल का सही उत्तर होगा। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान देंगे। यदि x बराबर 19 माइनस अंडर रूट में 19 x root twelve बराबर root four minus root three हो तो x का मान ज्ञात करें। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, इस सवाल को बेहतर तरीके से समझने का प्रयास कीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ध्यान देंगे, कहा गया है रूट उन्नीस माइनस एक्स रूट ट्वेल्व। एक काम करते हैं मेरे दोस्त, अगर ये चीज इस प्रकार से है उन्नीस माइनस एक्स रूट ट्वेल्व बटा वन है, लिखने की आवश्यकता नहीं, square root four minus square root three, तो x का मान ज्ञात करें। सबसे पहले अगर हम बात करें, दोनों बहुत साइड स्क्वायरिंग कर देते हैं। बहुत साइड अगर आप स्क्वायरिंग करते हैं तो बहुत साइड स्क्वायरिंग करने पे ये हो जाएगा 19 माइनस एक्स रूट बारह बराबर ये हो जाएगा आपका चार प्लस तीन minus minus two root twelve, two root twelve लिखा जा सकता है। फिर समझिएगा हमने क्या किया, इसका स्क्वायर किया तो ये स्क्वायर रूट हट जाएगा। बहुत साइड स्क्वायरिंग करने पर, बहुत साइड स्क्वायरिंग करने पर, बहुत साइड स्क्वायरिंग करने पर, बहुत साइड स्क्वायरिंग करने पर ये स्क्वायर रूट हटेगा तो 19 माइनस एक्स रूट बारह और ये हो जाएगा कितना, चार तीन सात माइनस टू रूट ट्वेल्व। ध्यान देना है ये 19 माइनस एक्स रूट ट्वेल्व बराबर चार तीन सात माइनस टू रूट ट्वेल्व हो जाएगा क्या। हमें चाहिए x का वैल्यू, हमें चाहिए किसका, x का वैल्यू। अगर ये बराबर होता तब तो डायरेक्ट हम x की वैल्यू निकाल सकते थे, लेकिन अब क्या करना होगा, यहां से इस प्रकार लिखेंगे माइनस एक्स रूट ट्वेल्व बराबर उन्नीस को जब इधर ले आएंगे मेरे दोस्त तो ये हो जाएगा सात बारह, बारह निगेटिव में, उन्नीस इधर आएगा तो उन्नीस में से सात घटा लेंगे बारह, लेकिन उन्नीस बड़ा होगा तो माइनस बारह minus two root twelve, minus two root twelve. अब ध्यान देंगे माइनस अगर कॉमन ले ले तो ये आ जाएगा एक्स रूट ट्वेल्व बराबर, एक्स रूट ट्वेल्व बराबर, यहाँ से लिखा जा सकता है बारह प्लस टू रूट ट्वेल्व, बारह प्लस क्या टू रूट ट्वेल्व। हमें चाहिए रूट एक्स का मान, हमें चाहिए एक्स का मान। तो ध्यान दीजिए, अगर अगली बार हम स्क्वायर कर दें तो ये एक्स स्क्वायर के टर्म में आ जाएगा। अगली बार यदि हम स्क्वायर करें तो ये एक्स के टर्म में आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं x root twelve, x root twelve बराबर, यहाँ से हम अगर रूट ट्वेल्व ले लें कॉमन तो ये आ जाएगा रूट बारह प्लस टू, बारह प्लस रूट टू। ध्यान दीजिएगा, एक्स रूट बारह बराबर रूट बारह इंटू रूट बारह प्लस टू, यहाँ से रूट बारह हमने कॉमन ले लिया तो देखिए रूट बारह इंटू रूट बारह बारह के बराबर और टू रूट बारह, यानी एक्स का कंपैरिजन कर दे तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा टू प्लस रूट बारह, टू प्लस रूट बारह, टू प्लस रूट बारह, इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं टू प्लस टू प्लस बारह को चार तिया बारह यानी two root three, two plus two root three, option number B, option number B इस सवाल का सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। हमने किया क्या है, ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले स्क्वायरिंग किया, स्क्वायरिंग करने के बाद एक्स का वैल्यू निकालने के लिए हमने क्या किया, यहाँ से कॉमन लिया है, यहाँ से हमने कॉमन ले लिया रूट बारह को, और रूट बारह दोनों तरफ चूँकि मिल गया इसलिए x का वैल्यू ये हो जाएगा, अगर कंपैरिजन करते हैं तो, तो x का वैल्यू आ गया टू प्लस रूट बारह, और टू प्लस रूट बारह को हम लिख सकते हैं two plus two root three, two plus two root three. Next question की ओर हम लोग मूव करते हैं। क्या है next question? Question number next चार है, p बराबर टू प्लस जीरो पॉइंट टू भागा जीरो पॉइंट टू गुने टू माइनस वन गुना टू, q बराबर टू माइनस जीरो पॉइंट टू भागा जीरो पॉइंट टू गुने दो minus one by two into two. तो हमसे पूछा गया है p by Q का मान ज्ञात करें। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, ध्यान देंगे क्या है क्वेश्चन। इस तरह का सवाल कैलकुलेशन बेस्ड ही है, कैलकुलेशन में थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ, मिस्टेक हुआ कि गलतियाँ आपसे शुरू हो जाती है, गलतियाँ आप कर देंगे। तो तरीका क्या होगा, सबसे पहले समझिएगा, आपको बोर्ड मास याद रखना होगा, यानी पहले bracket off, divide, multiplication, addition, subtraction. BODMAS को आपको याद रखना होगा, बोर्ड मास को आपको ध्यान रखना होगा, तभी इस सवाल को आप कर पाएँगे। ध्यान दीजिए, अगर P का मान दिया हुआ है, अगर P का मान दिया हुआ है टू प्लस ज़ीरो पॉइंट टू भागा, अगर हम ये ब्रैकेट को हटा दे तो ये आ जाएगा कितना, भागा है तो 0.4 आ जाएगा क्या, 0.4, 0.2 इंटू टू करेंगे तो 0.4 माइनस वन इंटू टू, अभी माइनस नहीं कीजिएगा, माइनस कर दीजिएगा तो मामला फंस जाएगा, ध्यान देंगे। अब क्या करेंगे, पहले भाग करेंगे, पहले क्या भाग, यानी टू प्लस ये हो जाएगा 0.2 बटा 0.4 minus one into two, minus one into two, ध्यान देंगे ये हो जाएगा वन बाई टू के बराबर, ये हो जाएगा किसके बराबर, वन बाई टू के बराबर, दशमलव से दशमलव हट गया, दो दूना चार, एक बटा दो के बराबर, two plus one by two minus two होगा, माइनस क्या टू, यानी ये खत्म हो जाएगा। P का वैल्यू आ गया कितना, वन बाई टू, P का वैल्यू क्या आया, वन बाई टू, P का हमने वैल्यू निकाला। उसके बाद फिर Q की वैल्यू जब हम निकाल रहे होंगे तो Q का वैल्यू आप ध्यान देंगे, दिया हुआ है टू माइनस ज़ीरो पॉइंट टू भागा, यहां से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 0.4 के बराबर होगा, तो 0.4 minus one by two into two, minus one by two into two, ध्यान देंगे ये वन बाई टू के बराबर हो गया, ये वाला वन बाई टू, तो two minus one by two minus one by two into क्या टू। अब पहले आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा कितना वन, तो two minus one by two minus कितना वन, ध्यान देंगे दो में से एक घटेगा तो एक, और एक में से आधा घटेगा तो क्या हो जाएगा आधा, एक में से आधा घटेगा तो क्या हो जाएगा आधा। दैट मीन्स P का भी मान वन बाई टू आया और Q का भी मान वन बाई टू आया, इसका मतलब P बाई Q का हमें वैल्यू चाहिए था, और P बाई Q भी वन बाई P भी वन बाई टू है और Q का भी मान वन बाई टू है, ये कैंसिल आउट होके हमें आंसर आ जाएगा कितना one, one is the right answer. इस सवाल का सही उत्तर आपका वन होगा। आज इस हम लोग वीडियो में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से मिलेंगे इसी उत्साह उमंग के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.